अगर 22 फरवरी से पहले आप यह वीडियो देख रहे हो तो आप भी बचे हुए समय में पढ़कर 90% ला सकते हो, यह मेरी गारंटी है। देखो नया साल आपका आ गया है, आप वेट कर रहे थे ना 2024 का, और 2024 आ गया है और इसी 2024 में आपका 22 फरवरी से पेपर शुरू है। 22 से शुरू होकर 7 मार्च को आपका पेपर खत्म है, 22 तारीख को आपके हिंदी का पेपर है। अब चाहे आप क्लास 10th के हो चाहे क्लास 12th के हो, मैं आपको ऐसी स्ट्रेटजी बताऊंगा, ऐसा तरीका बताऊंगा। देखो वीडियो आपने बहुत सारी देखी होंगी, बहुत लोगों की अलग-अलग वीडियोस देखी होंगी, लेकिन मैं यह गारंटी लेता हूं कि पूरे यूट्यूब में आपने इस तरीके की वीडियो नहीं देखी होगी क्लास 10th 12th में कि आप ऐसे पढ़कर बोर्ड परीक्षा में कैसे 90 प्लस स्कोर कर पाओगे। अब बहुत सारे बच्चों का यह सवाल होगा कि क्या भैया बचे हुए समय में, अब चाहे आपके पास 15 दिन बचे हों चाहे आपके पास एक महीने बचे हों, तो क्या बचे हुए समय में पढ़कर 90% लाया जा सकता है? तो हाँ बिल्कुल लाया जा सकता है, लेकिन उसके लिए कुछ तरीके होते हैं, क्योंकि देखो यही आपके पास अंतिम मौका यही बचा है, बस यही है जो आपके पास है और कुछ नहीं बता बचा है कि आप सोचो कि आपका टाइम है। अब देखो जनवरी बचा है, फरवरी में आपका पेपर शुरू होगा और आपका गोल, आपका गोल क्या होना चाहिए वो सब चीजें मैं इसी वीडियो में बात करूंगा, एकदम यूनिक तरीके से आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आपको पढ़ना है। देखो मात्र यही महीना आपका फ्यूचर बनेगा या फिर मात्र यही महीना आपका फ्यूचर बनाएगा। देखो मैं ऐसा क्यों लिखा हूं यहाँ पर, क्योंकि यही जो महीना या आपका बिल्कुल ही लास्ट मंथ है, ठीक बिल्कुल लास्ट मंथ है आपके पास, तो इन्हीं महीनों में पढ़कर आप 90% स्कोर करोगे। और आपको एक चीज मैं ये बता दूं कि आपके पास प्रॉब्लम क्या होती है। प्रॉब्लम ये रहती है, आपके पास समस्या सामने ये खड़ी हो जाती है कि क्या पढ़ें क्या ना पढ़ें और कुछ याद नहीं है बहुत सारे बच्चों को। देखो क्या होता है, बहुत सारे बच्चे होते हैं जो कि यही सोचते रहते हैं आखिर यार क्या पढ़ें, इतनी बड़ी भाई बुक है, ऐसी बुक रहती है ना कि यार इसमें हम इतनी चीजें आखिर हम पढ़ें तो क्या पढ़ें और क्या ना पढ़ें, और अगर हमें अभी तक कुछ नहीं याद है तो हम क्या पढ़ें। तो ये सब चीजें आपके मन में दिक्कत रहती है। अब देखो आपका लक्ष्य किसी से कम नहीं होना चाहिए, इतना ध्यान रख लो, आपका लक्ष्य किसी से कम नहीं होना चाहिए। आप ये मत सोचो कि वो बच्चा तो डेली 10-10 घंटे पढ़ रहा है, उसका लक्ष्य है 90% का, और मैं यहाँ पर पढ़ने वाला स्टूडेंट हूँ जो कि 3 घंटे भी सही से नहीं पढ़ता, और मैं कैसे 90% का सोचूं। यही सब तो मैं अभी बताने वाला हूं आपको कि कैसे आप 3 घंटे में पढ़कर 90% ला सकते हो, और बिल्कुल प्रैक्टिकल वे में बताऊंगा, क्योंकि पिछले साल हमारे चैनल से ही बच्चे पढ़कर 96%, 98%, 97% लाए हैं। पूरा विथ प्रूफ मैं रखा हुआ हूं, एक वीडियो आएगी इस पर भी कि कौन-कौन से स्टूडेंट हैं जो इतना लाए थे, ताकि आपके अंदर भी एक मोटिवेशन आए। फिर है आपके दिल में एक आग होनी चाहिए। देखो अगर आपको टॉपर बनना है, अब 85% लाना है या फिर 80% लाना है, तो उसके लिए एक दिल में आग होनी चाहिए कि हाँ मुझे इतना लाना है। सिर्फ सोचने से काम नहीं चलेगा, जो मैं बताऊंगा वह चीज आपको करना पड़ेगा। और एक आग हमें एक रहे कि क्लास में टॉप करूंगा। आपको क्लास में टॉप करने का ये आग तो ये मोटिवेशन तो रहना चाहिए, वो सब मैं अभी बताता हूँ। अब देखो 30 दिन के लिए आपको बिल्कुल गायब हो जाना, 30 डेज के लिए लोगों को लगना चाहिए कि ये कहाँ पे चला गया आखिर। अब देखो इसमें खेलना कूदना बिल्कुल ही बंद कर देना है। मोबाइल फोन एकदम से जैसे Instagram वगैरह या फिर रील्स वगैरह, उस पर ज़्यादातर जो रील्स देखते हो वो सब चीज़ें बंद कर देनी है। अब देखो 2024 बोर्ड परीक्षा का रिजल्ट जब आएगा, देखो जब यही होगा, जब 2024 बोर्ड परीक्षा का रिजल्ट आएगा तो आपके मन में यही पछतावा रहेगा कि काश मैं पढ़ लिया होता उस टाइम, Mobile Par School पे इतनी बढ़िया तैयारी कराई जा रही थी, काश मैं उस समय पढ़ लिया होता तो मैं ऐसे ना रहता, मेरे 40% मेरे 50% मेरे 60% ना आते। अगर मैं पढ़ लिया होता तो मेरे 80% के ऊपर ही रहते, क्योंकि बचे हुए समय में पढ़ाने का तरीका बताया जाता, पढ़ने का तरीका बताया जा रहा था। तो देखो वो पछताना ना पड़े, इसलिए मैं अभी बता रहा हूँ, क्योंकि बाद में पछताने से बढ़िया है अभी मेहनत कर लो। और आपको अपना टाइम तो लाना पड़ेगा। देखो अपना टाइम आएगा नहीं, अपना टाइम आपको खुद लाना पड़ेगा, ये चीजें आप ध्यान में रखना। फिर आता है देखो यह वीडियो कौन कौन से स्टूडेंट देख रहे होंगे, तो ये वीडियो तीन तरह के लोग देखते हैं, तीन तरह के स्टूडेंट यह वीडियो देख रहे होंगे। सबसे पहले वे होंगे जो छात्र कुछ भी नहीं पढ़े होंगे, जिन्होंने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा होगा वो इस वीडियो को देख रहे होंगे। दूसरे कौन से होंगे, जो छात्र आधा पढ़े होंगे, जिन्होंने अभी तक सिर्फ आधा पढ़ा है वो देख रहे होंगे। मान लो कि पूरी बुक है जिसमें से है मान लो 15 चैप्टर, उसमें से इनको सिर्फ 7 चैप्टर ही तैयार होंगे, वो देख रहे होंगे। और कुछ ऐसे छात्र होंगे जो कि पूरा पढ़े होंगे, उन्होंने पूरा अच्छे से पढ़ लिया होगा, सिर्फ उनको रिवीजन की जरूरत पड़ेगी। तो देखो ये सब चीजें मैं इसी में आपको तैयार करवाऊंगा, इनको केवल क्या पड़ेगी, सिर्फ और सिर्फ रिवीजन की ही जरूरत पड़ेगी। तो चलो देखते हैं आखिर क्या करना है। अब आपका मेन चीज शुरू होता है, क्या क्या आपको करना है। सबसे पहले आपको अपना एक गोल बनाना है, अपना एक गोल, अपना एक लक्ष्य बनाना है। आपको अपने बोर्ड एग्जाम के प्रति एक लक्ष्य रखना पड़ेगा। जैसे देखो आपको ये रखना पड़ेगा कि आपको 80% चाहिए या फिर 85 85% चाहिए या फिर 90% चाहिए या फिर 95% चाहिए। आपको यह अपना एक लक्ष्य जरूर से रखना पड़ेगा कि आपको कितना परसेंट बोर्ड परीक्षा में चाहिए। और जो Topper हैं, जो टॉप करते हैं, वो कहीं अलग से नहीं आते हैं कि कहीं वो अलग से आ रहे हैं, वो हम ही आपके बीच में रहते हैं, बस उनके पास कुछ ऐसे तरीके होते हैं। वही तरीका मैं आप चलो यहाँ से बताता हूँ। सिर्फ पास होने का आपको नहीं सोचना है, ऐसा नहीं सोचना कि आपको सिर्फ पास होना है, आपको 90% लाना है, जो कि मैं दिलवा कर रहूंगा। देखो यहाँ से देखो जो भी चैप्टर्स पढ़ लिए हो, अब देखो अगर आपने जो चैप्टर पढ़ लिए, मान लो 15 चैप्टर है, 15 चैप्टर्स में से आपने दूसरा चैप्टर पढ़ा है, पांचवा पढ़ा है, सातवां पढ़ा है, इतना पढ़ा है तो दोबारा इसको पढ़ने की जरूरत नहीं है, सिर्फ और सिर्फ रिवीजन करना है। ठीक, और देखो अब आपको शॉर्ट नोट्स बनानी है। मैं आपको ये चीज़ तो पिछले दो से चार महीने से मैं चिल्लाता आ रहा हूं कि आप अपना एक शॉर्ट नोट्स जरूर से बना लो। जितने भी शॉर्ट नोट बनाओगे उतना ज़्यादा हेल्प मिलेगी आपको अपने बोर्ड परीक्षा के लिए। शॉर्ट नोट में क्या रहेगा, एक कॉपी लो जिसमें हर सब्जेक्ट के जैसे दस दस बीस बीस पेज खाली कर दो, उसमें जो जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उन्हें लिखते जाओ, बस वो आपके एग्जाम से एक हफ्ते पहले बहुत मदद करेगी। फिर जो फॉर्मूले हैं, इंपॉर्टेंट फार्मूला, उनको जरूर से तैयार कर लो। जितने भी महत्वपूर्ण फॉर्मूले, जितने महत्वपूर्ण सूत्र हैं उसको जरूर से तैयार कर लो। अब उसके बाद हर वीक रिवीजन जरूरी है। जो आप शॉर्ट नोट्स बनाओगे, इतनी मतलब ऐसे जो कॉपी रहेगी इसमें जितनी भी चीजें आप लिखे रहोगे उसका रिवीजन हर हफ्ते बहुत जरूरी है। तो यह रिवीजन आपको जरूर से करना है। फिर अब देखो रिवीजन नहीं किया तो पीछे का भूलते जाओगे। ये मैं क्या लिखा हूं, अगर आप रिवीजन नहीं करोगे, सिर्फ पढ़ते जाओगे तो पीछे का हंड्रेड परसेंट भूलते जाओगे। कोई भी चीज है उसको आप जब तक रिवीजन नहीं करोगे आप भूलते जाओगे। इसलिए क्या करना है, जो आप पढ़ रहे हो, जो कुछ भी पढ़ रहे हो उसको रिवीजन करते जाना है, अच्छे तरीके से उसका रिवीजन करना है। ये नहीं कि आप पढ़े उसके बाद छोड़ दिए, फिर पढ़ रहे हो छोड़ दिए, लगातार ऐसे एक महीने सिर्फ आप पढ़ते जाओ, नहीं, ऐसे करना है। एक वीक आपको पढ़ना है, मान लो सोमवार से शनिवार तक पढ़ो, संडे को जो टाइम बचता है उसमें रिवीजन के लिए रख दो कि आपको हर सब्जेक्ट का आधे आधे घंटे रिवीजन करना, आप तीन घंटे में पूरा रिवाइज कर लोगे, ठीक, तीन घंटे में पूरा रिवाइज कर लोगे। और एक चीज मैं बताना चाहता हूं कि एकदम फोकस के साथ आपको पढ़ाई करनी है। देखो टॉपर की तरह पढ़ाई ऐसे करनी है, टॉपर की तरह ऐसे पढ़ाई करनी है जैसे टॉपर करते हैं वो इन्हीं तीन तरीकों की मदद से टॉपर पढ़ाई करते हैं। सबसे पहले शॉर्ट नोट्स बनाते हैं। शॉर्ट नोट अभी मैं आपको बताया ऊपर ही, शॉर्ट नोट में क्या है, अच्छे से पढ़ाई करो। शॉर्ट नोट्स जो भी बनाओगे उसमें बहुत अच्छे तरीके से आपको एक एक क्वेश्चन जब लिखे रहेंगे तो आपको पता रहेगा आखिर क्या क्वेश्चन पढ़ने। अच्छा देखो, अगर आप शॉर्ट नोट्स नहीं बना पाते तो आप इसी चैनल पर चले जाना, उसकी प्लेलिस्ट में, ठीक है, चैनल के जब आप प्लेलिस्ट में जाओगे वहां पर मैं खुद आपके लिए, जैसे एक प्लेलिस्ट है हिंदी की, ठीक, उसमें लिखा हूं मैं हिंदी 2024, फिर एक है इंग्लिश की, फिर एक है मैथ की, फिर एक है साइंस की। ऐसे ऐसे करके मैं हर सब्जेक्ट की अलग अलग प्लेलिस्ट बनाया हूं, तो उसको जाकर आप देख लो, जो अलग अलग प्लेलिस्ट है ना उसको जाकर देखो, बहुत अच्छे तरीके से आपको समझ में आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, शॉर्ट नोट्स जरूर से बनानी है ताकि आप अच्छे से पढ़ाई कर सको। अगर शॉर्ट नोट नहीं बना पाए तो प्लेलिस्ट है, लेकिन प्लेलिस्ट जरूर से चेकआउट करनी है, जरूर से देखना, उसमें जितने हैं क्वेश्चंस अगर उतने को ही आप पढ़ लोगे तो 95%, अभी तो मैं 90 बोल रहा था, लेकिन अगर प्लेलिस्ट से पढ़ते हो तो 95% लाने से आपको कोई नहीं रोक सकता। अब देखो चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तैयार करने हैं। जैसे कोई मान लो साइंस है, साइंस में क्या है 12 चैप्टर है, तो ऐसे करो चैप्टर वन के जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उनको तैयार करो, चैप्टर टू के जितने हैं उनको तैयार करो, ऐसे ऐसे करके 10 से 12 दिन में सारे सब्जेक्ट का आप ऐसे एक एक क्वेश्चन चैप्टर के ऐसे तैयार कर डालोगे।
फिर आता है ये देखो मैं लिखा भी हूँ, यूट्यूब प्लेलिस्ट मैंने आपके लिए ही बनाई है, उस पर जाकर जितनी भी चीज़ें हैं उसको तैयार कर लो Mobile Par School चैनल पर। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार चैनल को देखो सब्सक्राइब जरूर से कर लो, क्योंकि इतना मेहनत लगा के ऐसे अच्छे अच्छे कंटेंट आपके लिए मैं देता हूँ, तो आपको चैनल जरूर से सब्सक्राइब करना है। अब देखो आगे, जितना समय बर्बाद गया उसके बारे में मत सोचो, जितना भी समय आपके बर्बाद गया उसके बारे में अब सोचना नहीं है कि मेरा यार पिछले का जैसे अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ये सब जो बर्बाद गया है इसके बारे में सोचने बैठोगे तो देखो आपके लिए कुछ नहीं हो पाएगा, तो इसके बारे में नहीं सोचना है। और देखो अगर आपको कहीं भी कुछ भी डाउट है, एक चीज मैं आपको बता देता हूँ, आपके मन में कंफ्यूजन है कि भैया ये कैसे पढ़े वो कैसे पढ़े, तो मैं आपको अपनी Instagram आईडी बता देता हूँ, क्योंकि यार देखो आज के टाइम पर सब लोग Instagram चलाते हैं, मुझे पता है। ये मेरी आईडी है Piyush Maurya 1001, नहीं तो ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको मिल जाएगी, तो इस पर आप मुझे डायरेक्टली पूछ सकते हो, ठीक। अगर कहीं भी आपको कोई भी दिक्कत आ रही हो तो इस पर सर्च करो Piyush Maurya 1001 Instagram पे, वहां पर आप मुझे मैसेज करो, क्योंकि वहां पे देखो ज्यादा लोग के मैसेज नहीं रहते हैं, डेली 40-50 लोगों के ही आते हैं, तो आप भी कर सकते हो, मैं आपको भी रिप्लाई दे दूंगा। तो ये चीज करना है। और खेलना कूदना अब से बंद करना होगा। जो भी बच्चे पबजी के शौकीन हैं, फ्री फायर के शौकीन हैं, उनको क्या है अब बंद करना पड़ेगा, सिर्फ और सिर्फ 1 से 2 महीनों के लिए। उसके बाद आप खेलो, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जब तक आपका पेपर है कम से कम तब तक आप बंद कर दो। अब देखो बहुत से लोग क्या करते हैं, हार्ड वर्क करते हैं, बहुत से स्मार्ट वर्क, तो आपको हमेशा स्मार्ट वर्क करना है। हार्ड वर्क वाले 8 से 10 घंटे पढ़ते रहते हैं तब वो ला पाते हैं 90%। लेकिन ये मैं आपको ऊपर जितने तरीके बताए, सिर्फ 3 से 4 घंटे अगर पढ़ोगे और इन तरीकों को अपनाओगे, ये जो तरीके हैं जैसे कि शॉर्ट नोट्स बनाओ, चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करो, ये सब करो, इंपॉर्टेंट फॉर्मूले वगैरह तैयार कर लो, अपना एक गोल डिसाइड कर लो, ये सब चीजें करोगे तो मैं गारंटी लेता हूं कि आपके कहीं ना कहीं देखो 85 तो जरूर से आएंगे, 90 अगर नहीं भी आए तो 85 आएंगे ही आएंगे। अब आपको क्या करना है, इस वीडियो को लाइक करना है और कमेंट में बताना है कि आपको वीडियो कैसे लगी, अपना फीडबैक जरूर से मुझे कमेंट में देना है, तो कमेंट में बताओ। बाकी इस वीडियो को लाइक कर दो। आज की वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अब मिलेंगे हम आपसे और किसी नेक्स्ट वीडियो में।